दोस्तों, भारत सरकार द्वारा सभी महिलाओं को छः छः हजार रुपए उनके बैंक अकाउंट में सीधे ट्रांसफर किया जा रहा है। अगर आपके घर में भी कोई महिला है तो ऐसे में आप भी ऑनलाइन इस स्कीम के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जिसके बाद दोस्तों भारत सरकार सीधे उनके अकाउंट में छः हजार रुपए ट्रांसफर कर देगी। इस योजना का जो भी पैसा आएगा उसे आपको रिटर्न करने की जरूरत नहीं है। ये दोस्तों एक बोल सकते हो ना, बेनिफिट के लिए जो है आपको दिया जा रहा है। तो कैसे दोस्तों आप इस योजना के लिए अप्लाई करेंगे ऑनलाइन, पूरा प्रोसेस अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दो एंड कंटिन्यू गाइस इस वीडियो को देखते रहो। दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने मोबाइल फोन में कोई भी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ब्राउजर ओपन करने के बाद सर्च के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है डब्ल्यू सी डी, ठीक है, स्पेस देना है PMMVY, ठीक है, ये दोस्तों यहाँ पर आपको लिखना है और यहाँ पर सर्च कर देना है। आपके सामने पहला लिंक आ जाएगा, इसी लिंक के ऊपर क्लिक कर देना है। इस प्रकार से आपके सामने जो Government का पोर्टल है ये ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों लगभग चार करोड़ लोगों ने जो है एनरोल किया है और यहाँ पर आप देखोगे तो टोटल जो है पंद्रह हजार करोड़ से ज़्यादा जो अमाउंट है ये पेड हो चुका है, ठीक है, मतलब लोगों के पास पहुंच चुका है। अब यहाँ पर दोस्तों अपना खुद का अप्लाई करने के लिए यहाँ पर दिया सिटीजन लॉगिन, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर टाइप करना है, वेरीफाई के ऊपर क्लिक करना है। जिसके बाद दोस्तों आपके सामने और भी जो डिटेल है ये डालने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपना नेम टाइप करना है, यहाँ पर स्टेट सेलेक्ट करना है, यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। आप रूरल एरिया से या फिर अर्बन एरिया से वो सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर ब्लॉक सेलेक्ट करना है, यहाँ पर विलेज सेलेक्ट करना है। आप यहाँ पर रिलेशनशिप बताना है जिसका आप अप्लाई कर रहे हैं उसके साथ दोस्तों आपका क्या रिलेशनशिप है। अगर आप खुद का ही अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर सेल्फ का भी ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद क्रिएट अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है, आपका यहाँ पर अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। अकाउंट क्रिएट होने के बाद आपको बैक करना है, यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालकर वेरीफाई के ऊपर क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा तो ओटीपी को यहाँ पर टाइप करना है, कैप्चा कोड को यहाँ पर डालना है और वैलिडेट के ऊपर क्लिक कर लेना है। जिसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर लॉगिन हो जाते हैं। लॉगिन होने के बाद दोस्तों यहाँ पर डैशबोर्ड ओपन हो जाता है। अब यहाँ पर अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना है, तीन लाइन के ऊपर क्लिक करना है, डाटा एंट्री के ऊपर क्लिक करना है, बेनिफिशियरी रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक कर देना है। जिसके बाद दोस्तों आपके सामने जो फॉर्म है बेनिफिशियरी रजिस्ट्रेशन फॉर्म, ये ओपन होकर आ जाएगा। अब इसी फॉर्म को आपको भरना है। कैसे आपको इस फॉर्म को भरना है, चलिए स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बता देता हूं। तो इसमें दोस्तों सबसे पहले आपको ये बताना है कि जो बेनिफिशियरी का आप अप्लाई कर रहे हैं वो कहीं सेंट्रल Government या फिर स्टेट Government का एम्प्लॉय तो नहीं है। अगर एम्प्लॉय है तो ऐसे में वो बेनिफिट नहीं उठा सकता, तो यहाँ पर एम्प्लॉय नहीं है तो आपको जो है नो करना पड़ेगा। यस करेंगे तो अप्लाई नहीं कर पाएंगे क्योंकि ऐसे लोगों के लिए ये योजना नहीं है, ठीक है। उसके बाद आता है दूसरा, अप्लाइंग फॉर फर्स्ट चाइल्ड के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो ऐसे में आपको भारत सरकार की तरफ से पाँच हज़ार रुपये का धनराशि मिलता है।
और अगर आप यहीं पर सेकेंड गर्ल चाइल्ड के लिए अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर छः हज़ार रुपये का बेनिफिट मिलता है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आप एक पोस्टर भी देख सकते हैं जो कि Government द्वारा जो है लॉन्च किया गया है। इस पोस्टर में साफ साफ लिखा गया है, खुशखबरी, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के अंतर्गत दूसरे शिशु के कन्या होने पर छः हज़ार रुपये की राशि पाए, ठीक है। यानी कि छः हज़ार रुपये का आपको जो है मिलेगा डायरेक्टली बैंक अकाउंट में अगर दूसरी जो है कन्या शिशु होती है तो। और अप्लाई आप ऑनलाइन कर सकते हैं या फिर आंगनवाड़ी सेविका को आवेदन दे सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों ही तरीका बताया है, तो मैं आपको ऑनलाइन वाला बता रहा हूँ। तो समझ गए दोस्तों यहाँ पर आपको क्या सेलेक्ट करना है। अगर आपके घर में कोई बच्चा पहली बार जन्म लिया है तो आप फर्स्ट चाइल्ड सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन वहीं पर अगर मान लीजिए दूसरी कन्या शिशु होती है तो आपको छः हज़ार रुपये मिलेंगे। तो इसके लिए दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ पर हम सेकेंड गर्ल चाइल्ड का जो है सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद नंबर ऑफ लिविंग चिल्ड्रन, अब आपको यहाँ पर बताना है कितने जो है चिल्ड्रन लिविंग है। तो यहाँ पर वन टू थ्री फोर दिया हुआ है। तो यहाँ पर हम सेकेंड गर्ल चाइल्ड के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो यहाँ पर पहला भी बच्चा होगा तो आपको दो सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पर बेनिफिशरी के पास आधार कार्ड है या फिर नहीं है, वो आपको सेलेक्ट करना है यस या फिर नो। तो यहाँ पर आपको यस करना पड़ेगा। और ये जो चेक बॉक्स है इस पर दोस्तों आपको यहाँ पर टिक मार्क कर देना है इस प्रकार से। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे चले आना है, नीचे आएंगे। अब यहाँ पर नेम टाइप करना है बेनिफिशरी का, वही नेम टाइप करेंगे जो आधार कार्ड पर दिया है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आधार कार्ड नंबर टाइप करेंगे, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ टाइप करेंगे, एज ऑटोमेटिक कैलकुलेट होकर आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद कैटेगरी आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है, S C S T O B C जो भी है, अदर्स भी ऑप्शन दिया है, एस सी एस टी और अदर्स, ठीक है। तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेना। यहाँ पर मोबाइल नंबर आ जाएगा जिससे आपने लॉगिन किया है। उसके बाद यहाँ पर आता है मोबाइल नंबर बिलोंग्स टू। अब ये किसका मोबाइल नंबर है वो आपको यहाँ पर बताना है। अगर आपका खुद का ही मोबाइल नंबर है तो सेल्फ सेलेक्ट करेंगे, या फिर यहाँ पर मदर फादर हस्बैंड बहुत से ऑप्शन दिया हुआ है, तो आप अपने हिसाब से भी सेलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर आता है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, तो इस पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों एक डॉक्यूमेंट आपको देना पड़ेगा। तो अक्सर लोगों के पास क्या है, ई श्रम कार्ड बना हुआ है, तो यहाँ पर ई श्रम कार्ड का ऑप्शन दिया है, आप ई श्रम कार्ड दे सकते हैं। ई श्रम कार्ड नहीं है तो मनरेगा जॉब कार्ड, राशन कार्ड, ये सब भी आप दे सकते हैं, ठीक है। तो आप चेक कर लेना आपके पास कौन सा डॉक्यूमेंट है। उसके बाद जो डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करेंगे उसका नंबर यहाँ पर टाइप करेंगे, चूज फाइल के ऊपर क्लिक करके यही डॉक्यूमेंट को आपको अपलोड कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आएंगे तो एमसीपी कार्ड डिटेल आपको देना है। अब ये जो एमसीपी कार्ड है ये आंगनवाड़ी की तरफ से एक बनाया जाता है, ठीक है, जिसपे पूरा का पूरा डिटेल होता है। तो वही कार्ड नंबर हो गया, डेट हो गया, वो सब दोस्तों यहाँ पर आपको डालना होगा। उसके बाद नीचे आएंगे, जिसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक्चुअल डेट ऑफ चिल्ड्रेन यानी कि जिस डेट को बच्चे का जन्म हुआ था वो डेट यहाँ पर आपको टाइप करना है। Number of children born in this pregnancy वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। Type of student child birth वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है कि कहाँ पर बच्चे का जन्म हुआ था, हॉस्पिटल, घर पर या फिर जो भी है वो आप अपने हिसाब से सेलेक्ट करेंगे। और यहाँ पर दोस्तों जहाँ पर बच्चे का जन्म हुआ था उसका पूरा का पूरा नाम टाइप करना है।
उसके बाद नीचे आएंगे, अब यहाँ पर आपको अपना जो प्रेजेंट एड्रेस है उसे पूरा का पूरा यहाँ पर टाइप कर देना है। एड्रेस यहाँ पर स्टेट डिस्ट्रिक्ट ये सब तो यहाँ पर सेलेक्ट है। उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर पिन कोड टाइप करना है। उसके बाद जो आपका आंगनवाड़ी केंद्र है उसे दोस्तों यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद फाइनली आपको सबमिट के बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप सबमिट कर देते हैं, आप इस योजना के लिए अप्लाई हो जाते हैं। उसके बाद दोस्तों पूरा का पूरा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, जिसके बाद छः हज़ार रुपये दोस्तों आधार कार्ड से लिंक वाले जो खाता होता है उसमें डायरेक्टली ट्रांसफर हो जाता है। ठीक है, यहाँ पर बैंक अकाउंट डिटेल की जरूरत नहीं पड़ती, डायरेक्टली आधार एनपीसीआई के थ्रू डीबीटी के माध्यम से पैसे आते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप इस योजना के लिए अप्लाई कर सकते हैं और छः हज़ार रुपये का लाभ ले सकते हैं अगर आपके घर में कोई दूसरी कन्या शिशु का जन्म होता है तो। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर कर देना। Thank you दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।